हेलो बच्चों, मैं शांक आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel Shashank study circle में। तो आज हम फिर से प्रेजेंट हैं class 8 के मैथ्स की एक और वीडियो के साथ, जिसमें कि आज हम Bihar board का जो आठवां का मैथ चलता है उसमें हम लोग एक्सरसाइज टू यानी एक चर वाले रैखिक समीकरण के सारे जो इंट्रोडक्शन वीडियो उसको भी हम लोग जानेंगे। साथ में हम लोग जो इसका जो chapter 2.1 है उसका हम लोग पूरा solution भी करेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यदि आपने इसकी पिछली वीडियो जिसमें हमने chapter 1.1 का solution किया है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी गई है, आप वहां जाकर क्या कर सकते हैं, पिछली वीडियो देख सकते हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आइए यहाँ पे सबसे पहले जो हमारा जो चैप्टर का नाम ही है यहाँ पे एक चर वाले रैखिक समीकरण। तो सबसे पहले ये समझ में आता है आखिर ये चर क्या है और रैखिक क्या होता है, समीकरण क्या होता है। ठीक है, तो याद कीजिए जो संख्या होती है, सीधा जानिए संख्याएं दो प्रकार की होती है। वो कितने प्रकार की? दो प्रकार की। एक होती है चर संख्या, एक होती है अचर संख्या। ठीक है, चर और अचर। चर का मतलब होता है जिसका मान न बद, बदले। ठीक है, चर का मतलब होता है बदलना। वही अचर का मान होता है, अ मतलब होता है नहीं, चर का मतलब होता है नहीं बदलना। अब कौन सा बदला कौन सा नहीं बदला कैसे जानेंगे? तो बदलना यानी ए बी सी डी नाम वगैरह जो भी कहीं पर भी आपको दिखा मिल जाए, ए बी सी डी दिख जाए, क ख ग घ दिख जाए या नाम दिख जाए, यदि इससे किसी संख्या को संबोधित किया गया हो तो वो सारी संख्याएं चर कहलाएगी। लेकिन कहीं पे जीरो लिखल मिल जाए यानी संख्या देखने को मिल जाए तो इसको हम लोग अचर कहेंगे, क्योंकि इसका मान फिक्स होता है। क्या जीरो का मान कभी आपने देखा है पाँच के बराबर? कभी संभव ही नहीं। लेकिन हाँ, आपने ये देखा एक्स का मान तीन भी आ सकता है, पाँच भी आ सकता है, सात भी आ सकता है। तो ऐसे चीज़ों को हम जो है अचर कहते हैं। तो इस समझ में आ गया आपको अचर क्या होता है। तो चैप्टर का नाम है एक चर वाले रैखिक समीकरण, यानी कोई एक ऐसा समीकरण होगा जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही चर होगा, मतलब इस प्रकार का समीकरण हो सकता है। ठीक है, देखिए इस समीकरण में क्या है, अचर संख्या कितना भी रह गया लेकिन चर का मान हमेशा कितना, एक, या ऐसे रह सकता है टू वाई प्लस सेवन बराबर ट्वेल्व। देखिए एक ही है ना चर, लेकिन कहीं पर ऐसा दिख जाए x square plus two x plus five, तो ये एक चर वाला समीकरण नहीं है, ये दो चर वाला है। ऐसी चीज़ों को आपको क्लास नाइन में पढ़ना है एवं क्लास टेन में पढ़ना है। यदि आपको इस इन सारी चीज़ों के बारे में डिटेल से नॉलेज चाहिए तो आपको जो क्या है नीचे डिस्क्रिप्शन में क्लास नाइन की ही हमारी ही एक वीडियो दिख रही होगी, जिसमें हमने क्या है कि दो चर वाले रैखिक समीकरण के बारे में ही बताया, और क्लास टेन की वीडियो आपको दिख रही होगी, उसमें भी क्या है हमने क्या इसी चीज़ों के बारे में चर्चा की है। तो डिटेल्ड नॉलेज यदि आपको लेना है तो आप वो वीडियो को ज़रूर देखिए, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। तो इन सबों का क्या है, हमको जो है मान निकालना है। यानी अगर आपको कोई प्रश्न ऐसा पूछ दे, इसमें कहे कि x का मान निकालिए, इस प्रश्न के हिसाब से कहे y का मान निकालिए, तो कैसे निकालेंगे, यानी कौन सी ऐसी वैल्यू, एक उदाहरण से समझते हैं। समझिए कि एक तराजू है, ठीक है, एक तराजू हम लेते हैं, एक तराजू हमने ले लिया, मान लीजिए एक तराजू है, एक तरफ इसी समीकरण को यदि हम रख दें, एक तरफ दिया है टू एक्स प्लस थ्री, एक तरफ दे दिया ग्यारह, तो क्या इन दोनों का मान बराबर होगा? तो होने के लिए क्या है, बराबर कब होगा, तो हम निकालेंगे, यानी इसको कुछ ऐसा वेट रखे ताकि ग्यारह, देखिए टू एक्स प्लस थ्री बराबर ग्यारह, तो देखिए टू एक्स को यदि इधर ही छोड़ देते ग्यारह, जब याद रखिए जब कोई संख्या बराबर के दूसरी साइड में जाती है तो उसका जो साइन होता है वो चेंज हो जाता है। तो साइन क्या होता है, किसी संख्या के आगे जो भी चिन्ह लगा हो उसका अपना साइन होता है। तो इसका साइन प्लस में है, उधर जाएगा तो ये माइनस में हो जाएगा, तो टू एक्स बराबर आठ, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा वो आठ, ये चीज़ इसके साथ ही गुना में उधर जाएगा वो संख्या तो भाग में हो जाएगा ना, क्योंकि बताया जब बराबर के दूसरे साइड जाती है तो उसका साइन चेंज हो जाता है। एक्स के साथ जो संख्या यदि याद रखिए अगर दो बाई लिखा है मतलब दो गुना बाई है तो उधर जाएगा तो ये भागा में हो जाएगा, दो चौके आठ, तो एक्स का मान कितना आ जाएगा चार। अब देखिए रख के देखिए दो गुना चार प्लस तीन बराबर ग्यारह आएगा, दो चौका आठ, आठ तीन ग्यारह, देखिए ग्यारह बराबर ग्यारह, यानी एक्स का मान कितना हमारा सही है। तो इसी प्रकार क्या है कि हमको इसी तरह की वैल्यू क्या है एक्सरसाइज 2.1 में रखकर मान निकालना है। तो आइए अब हम लोग क्या एक्सरसाइज 2.1 के सभी प्रश्नों को हल करते हैं। चलिए एक्सरसाइज 2.1 में आपके कुल 10 प्रश्न दिए गए हैं, बहुत ज़्यादा तो नहीं है, बहुत कम भी नहीं है, 10 प्रश्न आपके दिए गए हैं आपके बुक में। यदि आपके पास बुक है तो आप बिल्कुल निकालिए। देखिए 10 प्रश्न आपके दिए गए हैं, नहीं तो सारे प्रश्नों के उत्तर तो हम बताएंगे, एक भी प्रश्न हमको क्या है छोड़ना नहीं है। और डिटेल से नॉलेज लेने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए क्या है पहले प्रश्न को देखते हैं। कहता है निम्नलिखित प्रश्न समीकरणों का हल ज्ञात किया, हल ज्ञात करना है यानी एक्स या वाई का जो वैल्यू दिया होगा हमको उसका मान निकालना है। तो आइए अब क्या है पहले प्रश्न को देखते हैं। चलिए पहला प्रश्न दिया है three into x minus three बराबर पंद्रह। चलिए तीन है जब ब्रैकेट है मतलब सबके साथ गुना करना तो हो जाएगा थ्री एक्स माइनस तीन तिया नौ बराबर पंद्रह, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर हो जाएगा थ्री एक्स बराबर पंद्रह, ये चीज़ देखिए इसके इसके साथ तो एक्स है तो एक्स का मान निकालना तो इसको इधर रख देते हैं, नौ उधर जाएगा तो नौ के आगे माइनस में उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो थ्री एक्स बराबर पंद्रह नौ चौबीस, तो एक्स का मान हो जाएगा चौबीस, ये उधर जाएगा, अभी जस्ट हमने एग्जाम्पल देखा तीन गुना में उधर जाएगा तो भागा में तीन अठी चौबीस, तो एक्स का मान कितना आ जाएगा आठ आ जाएगा, यही हमारा आंसर हो गया। दूसरा प्रश्न देखते हैं, इसके कुछ नहीं नीचे तो वन तो है ही। अब इसका सबसे पहले हम एलसीएम निकाल लेंगे। अगर एलसीएम आपको नहीं निकालना तो देखिए एक तरीका और है, एक्स बटा दो को उधर छोड़ दीजिए पंद्रह, माइनस में उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो एक्स बटा दो बराबर पंद्रह सात बाईस। अब ये देखिए ये भाग में दो किसमें भाग में, बराबर को उधर साइड जाएगा तो गुना में हो जाएगा, तो एक्स बराबर बाईस गुना दो हो जाएगा ना, बाईस दो चौवालीस। याद रखना है देखिए टर्म, यदि कोई संख्या बराबर के इधर साइड प्लस में है तो उधर जाएगा तो माइनस में, यदि इधर साइड ये माइनस में है तो बराबर उधर साइड जाएगा तो गुना, सॉरी प्लस में, यदि इधर साइड ये गुना में है तो उधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा, और यदि इधर साइड भाग में है तो उधर जाएगा तो गुना, तो उधर वाला भी यदि माइनस इधर आएगा तो प्लस, प्लस होगा तो इधर आएगा तो माइनस, उधर भाग इधर आएगा तो गुना, इधर गुना है तो इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा। तो ये टर्म को आपको याद रखना है। चलिए तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, देखिए माइनस टू एक्स बटा सात है बराबर आठ, ये प्लस में उधर जाएगा तो माइनस दो हो जाएगा, तो माइनस टू एक्स बटा सात बराबर छः, टू एक्स बटा सात। चलिए तो हो जाएगा माइनस टू एक्स बराबर छः, इधर ये भाग में है उधर जाएगा तो गुना में हो जाएगा, तो एक्स को इधर रह देते हैं, तो छः गुने सात बटा माइनस दो उधर। याद रखना है जब कोई माइनस किसी गुना के साथ जाता है तो साइन चेंज नहीं होता। देखिए ये गुना में है ना टू, उधर जाएगा तो ये माइनस में ही रह जाएगा, क्योंकि ये आ, अलग नहीं है ना, एक्स के साथ है, एक्स के साथ वाले यदि कोई संख्या माइनस में है तो उधर भी जाएगा तो माइनस में रहेगा। दो तिया छः, तो एक्स बराबर हो जाएगा तीन सत्ते इक्कीस, तो माइनस को ऊपर लिखिए या नीचे लिखिए, मान हमेशा क्या है बराबर ही आएगा। चलिए इधर देखते हैं, तो माइनस थ्री सात है, माइनस थ्री एक्स है, चलिए माइनस थ्री एक्स को इधर ही छोड़ दीजिए, तो अठारह सात उधर जाएगा तो घट जाएगा, तो हो जाएगा माइनस थ्री एक्स बराबर ग्यारह, तो एक्स का मान हो जाएगा बउआ। बताए कि गुना यदि एक्स के साथ कोई चीज़ गुना में हो बराबर को उधर साइड जाए तो साथ में माइनस को भी लेके चला जाता है, माइनस माइनस ही रहेगा गुना वाले में टर्म में, अगर जोड़ घटाव करना हो तब तो क्या है वो प्लस में हो जाता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। यहाँ देखिए यहाँ हो जाएगा अठारह, ये प्लस है, इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, क्योंकि किसी संख्या के आगे कुछ साइन नहीं तो प्लस हो जाएगा, तो माइनस में माइनस थ्री एक्स, तो अठारह में से चालीस जाएगा तो माइनस बाईस बराबर माइनस थ्री एक्स। तो देखिए एक्स को उधर ही छोड़ दीजिए या इसको इधर ले आइए, कोई दिक्कत नहीं, तो माइनस बाईस हो जाएगा बटे माइनस तीन, तो माइनस से माइनस खत्म, तो एक्स का मान कितना आ जाएगा बाईस बटा तीन आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, एक काम करते हैं, इसको उधर लेके चल जाते हैं, इसको इधर लेके चलाते हैं, या इसको इधर रहने दीजिए, कोई दिक्कत, माइनस नाइन वाई को इधर ही छोड़ देते हैं, तो हो जाएगा ग्यारह माइनस पच्चीस बटा छः, यानी इसी को हम उधर लेके चले गए, तो ये प्लस में उधर जाएगा तो माइनस में, तो माइनस नाइन वाई बराबर, देखिए नीचे कुछ नहीं तो एक, एक और छः का एलसीएम छः तो ग्यारह छः छियासठ माइनस छः कम छः यानी पच्चीस, छः, तो माइनस नाइन वाई बराबर छियासठ में से पच्चीस गया इकतालीस बटा छः। चलिए तो बाई को इधर ही छोड़ दीजिए, इकतालीस बटा छः। अब ये देखिए गुना में उधर जाएगा तो भाग में, यानी नीचे आ जाएगा गुने माइनस नाइन, क्योंकि ये साथ में गुना वाले टर्म में जब उधर उधर जाता है तो माइनस साथ में ही रहता है, अगर माइनस नहीं है तो प्लस है तो प्लस में ही रहेगा। तो बाई बराबर इकतालीस बटे पाँच नौ छः चौवन, यानी माइनस ऊपर लिखिए या नीचे, या आपका मन है तो नहीं तो माइनस इकतालीस बटे चौवन भी आप लिख सकते हैं, आपका कोई आंसर क्या है गलत नहीं जाएगा। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच के आंसर। आइए देखते हैं इसी के क्वेश्चन नंबर छः को। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। क्वेश्चन उससे पहले हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स हल किया था, वहाँ पर हमने क्वेश्चन नंबर फाइव गलती से बोल दिया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारे यहाँ पर दिया गया है। चलिए तो टू पॉइंट फोर है, इसको उधर लेके चलाते हैं तो एक उधर जाएगा माइनस में उधर जाएगा तो प्लस में एक हो जाएगा बराबर एक्स बटा दो दशमलव पाँच बच जाएगा। इसको जोड़िएगा तो आपको आएगा तीन दशमलव चार, ये भाग में इधर आएगा तो ये गुना में हो जाएगा बराबर एक्स। तो एक्स का मान अगर आप लिखते हैं तो आएगा आठ दशमलव पाँच शून्य, मतलब एक्स का मान आप चाहें तो आठ दशमलव पाँच भी लिख सकते हैं या इतना भी लिखेगा तो आपका आंसर आ जाएगा। तो ये था हमारा question number seven. Question number eight देखते हैं। थ्री एक्स उधर छोड़ दीजिए एक, ये प्लस में दस है उधर जाएगा तो माइनस में दस हो जाएगा, ठीक है। तो थ्री एक्स बराबर दस में से गया नौ बचेगा, लेकिन दस में दस के पहले माइनस लगा हुआ है, ये बड़ा है तो माइनस नौ, तो एक्स का मान जाएगा माइनस नाइन, ये गुना में इधर जाएगा तो भाग में तीन तिया नौ, तो एक्स का मान हो जाएगा बउआ माइनस तीन, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नाइन यहाँ पर दिया गया है। चलिए आप चाहें तो डायरेक्ट इसको गुना भी कर सकते हैं या फिर नहीं तो छोड़ देते हैं। दो इधर गुना में दो उधर जाएगा तो भाग में, भाग मतलब नीचे बटा में, ठीक है। एक्स को उधर छोड़ दीजिए तो हो जाएगा तेरह बटा दो, ये प्लस ग्यारह चार बटा उधर जाएगा तो माइनस ग्यारह बटे चार। ऐसे आप घेरिएगा नहीं, ये तो हम बताने के लिए सिर्फ घेर रहे हैं, ठीक है। दो चार का एलसीएम चार आएगा, दो दूनी चार, तेरह दूनी छब्बीस, चार एकम चार ग्यारह, मतलब आ जाएगा पंद्रह बटा चार, तो एक्स का मान पंद्रह बटा चार आएगा, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर दस, एक्स बटा तीन, इसको तोड़िए प्लस इंटू माइनस माइनस चौदह बटा तीन बराबर तीन बटा सात। चलिए आप चाहें तो डायरेक्ट भी हल कर सकते हैं या फिर चाहे तो नहीं भी कर सकते हैं, या इसको पूरा पूरा उधर लेके चले जाते हैं, ठीक है, बराबर तीन बटे सात, क्योंकि इसके साथ एक्स नहीं तो अंक वाला अंक की तरफ ये माइनस है तो उधर जाएगा तो प्लस में चौदह बटा तीन हो जाएगा। चलिए तो हो जाएगा एक्स बटा तीन बराबर सतिया इक्कीस, क्योंकि अलग अलग संख्या सतिया इक्कीस, तीन तिया नौ, तीन सते इक्कीस, चौदह सते अंठानवे। चलिए तो एक्स बटा तीन बराबर अंठानवे और सात एक सौ सात बटा इक्कीस, ठीक है। अब देखिए एक्स बटा एक्स इसको इधर छोड़ दीजिए, एक सौ सात बटा इक्कीस, देखिए ये भाग में उधर जाएगा तो गुना में, गुना मतलब ये नीचे था तो ऊपर उधर जाएगा तो ऊपर, ठीक है। चलिए तीन सते इक्कीस तो हो जाएगा एक्स बराबर एक सौ सात बटा सात एक कम सात, तो हमारा आंसर आ जाएगा एक सौ सात बटा सात, ठीक है। तो याद रखिएगा कोई चीज़ देखिए कुछ टर्म है यदि कोई संख्या बाई चांस मान लो इधर इधर में है, नीचे है, और उधर ये संख्या जाता है तो ये ऊपर हो जाएगा, ये ऊपर रहेगा तो ये नीचे हो जाएगा, ठीक है। यानी बराबर को उधर जाने पर ये ऊपर चला जाता है, ये नीचे चला आता है। ये ये टर्म को हमेशा आप अपने दिमाग में हटा लीजिएगा, ठीक है, कि जो नीचे वाला होता है ऊपर, ऊपर जाता है नीचे। यदि कोई संख्या x के साथ लगा है, y के साथ में लगा हो, तो ये इसके साथ गुना में होता है, जोड़ में नहीं होता। ये उधर जाएगा तो ये हमेशा नीचे लिखाएगा, ठीक है, यानी ये गुना में रहे तो नीचे, यदि वही नीचे रहेगा तो ऊपर लिखाएगा, ठीक है। ये इस टर्म को याद रखना है। तो इस प्रकार क्या है, हमने 2.1 का पूरे इस प्रश्नों का solution कर लिया। तो I hope आपको वीडियो समझ आई होगी और आपको पसंद भी आई होगी। तो वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, नया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।